कुछ सच्चाईयों को हमें स्विकार करना पड़ेगा उसके समाधान के लिए मेरे प्रियप परिवार जनों मैं आज लाल किले से आपकी मदज बांगने आया हूँ मैं लाल किले से आपके आशिरवाद मांगने आया हूँ क्योंकि पिछले सालों मैंने देश को जो समझा है देश की अवस्चताओं को जो मैंने पर्खा है और अनुभव के आधार पर मैं कह रहा हूँ कि आज गंबीरता पुर्वक उन चीजों को हमें लेना होगा आजादी के अमरितकान में 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा उच समय दुनिया में भारत का तिरंगा जंडा विक्सित भारत का तिरंगा जंडा होना चाहिए रत्ती भर भी हमें रुकना नहीं है पीशे नियाटना है और इसके लिए सुचीता पारदर्शीता और निस्पक्षता यह पहली मजबूती की जरूरत है हमें उस मजबूती को जितना ज्यादा खात पानी दे सकते हैं संस्ताओं के माध्यम देज़े देख सकते हैं नागरिक के नाते देख सकते हैं परिवार के नाते देख सकते हैं यह हमारा सामोहिक दाईत्व होना चाहिए और इसलिए पिछले 75 साल का इतिहाद देखी है भारत के सामर्थ में कोई कमी नहीं थी अरे जो देश कभी सोना की चिडिया कहा जाता था वो देश क्यों न फिर से उस सामर्थ को लेकर के खड़ा हो सकता है मेरा अतूर्ट विश्वास है साथियो मेरे पियप परिवार जनो मेरा अखंड अतूर्ष एक निष्ट विश्वास है कि 2047 में जब देश आजाजी के 100 साल मनाएगा मेरा देश विक्सिद भारत बन के रहेगा और ये मैं मेरे देश के सामर्थ के अधार पर कह रहा हूँ मेरे उपलब्द समसादनों के अधार पर कह रहा हूँ ऐसे घर कर गई है हमारी समाज ववस्ता का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी कभी तो हम आँख भी बंद कर देते हैं अब आँख बंद करने का सबय नहीं है अगर सपनों को सिद्ध करना है संकल्प को पार करना है तो हमें यह आँख में छोली बंद करके आँख में आँख मिलां करके तीन बुराईयों से लड़ना बहुत समय की मांग है हमारे देश की सारी समच्चाओं की जड़ में प्रस्टाचार ने दिमक की तरह देश की सारी व्यवस्ताओं को देश के समर्थ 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 को पूरी तरह नोच लिए प्रस्टाचार से मुक्ति प्रस्टाचार के खिलाब जंग हार की काई में हर ख्षेत्र बै और मैं द किवन का commitment है कि यह मेरे अभ्यचत्い तका एक commitment है कि मैं प्रस्ट अचार खिलाब लड़ाई लड़ता रखूंगा कि दूसरा हमारे देश को नोच लिया है परिघ्फारवाद ले इस परिवाद ने जेद परिवार बाद ने देश को जिस प्रकार जे जकड़ के रखा ए उसने देश के लोकों का हक चिना है और तीस Prlai तुष्ट्री करन की है ये तुष्ट्री करने भी देश के मुलभुचिंतन को देश के सर्व समास वैशक हमारे राश्ट्रे चरित्र को दाग लगा दिये हैं तैस नैस कर दिया है इन लोगों ने और इसलिए मेरे प्यारे देशवासियों इसलिए मेरे प्यारे परिवार जनों हमें इन तीन बुराईयों के खिलाब पूरे सामर्त के साथ लड़ना है प्रस्टाचार परिवारबाद तुस्ट्री करण ये चुनोतियां हमारे ये ऐसी चीजे पनपी है जो हमारे देश के लोगों का जो आकांशा है उसका दमन करती है हमारे देश के कुछ लोगों के पाथ जो छोटा पोटा सामर्त है उसका शोशन करती है ये ऐसी चीजे हैं जो हमारे लोगों की आशा आकांशाओं को सवाल या निसान में गार देती है हमारे गलीब हो हमारे दलीत हो हमारे पिछडे हो हमारे पसमांदा हो हमारे आदिवासी भाई बहन हो हमारी माताई बहने हो हमने सबने उनके हकों के लिए इन तीन बुराईयों से मुक्ति पानी है